नमस्कार दोस्तों, Job Alert चैनल पर आप सभी का स्वागत है। सबसे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो तो कृपया करके सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके और नोटिफिकेशन जरूर ऑन कर लीजिए ताकि आपको सबसे पहले इन्फॉर्मेशन मिल सके। अगर आप इस चैनल पर पहले से जुड़े हो तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर जरूर कीजिए, क्योंकि आपके एक शेयर से हो सकता है किसी को बहुत बड़ी इन्फॉर्मेशन मिल जाए। जो कि ई कोर्ट मिशन मोड प्रोजेक्ट की तरफ से, जो कि भिवानी की तरफ से प्रोसेस सर्वर की पोस्टें निकली हुई हैं, जो कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ। अलग अलग के लिए जो जो पोस्टें निकल रही हैं सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस चैनल पर अपलोड की जाती है टाइम टू टाइम। ये देख सकते हो। अब आपको पहले हम दिखा देते हैं डिटेल्स थोड़ी सी। ये ऑफिशियली नोटिफिकेशन से ही आपको सारी डिटेल्स चेकआउट करवाएंगे। पहले मेन मेन इन्फॉर्मेशन जान लेते हैं। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज भिवानी की तरफ से प्रोसेस सर्वर की ऑफलाइन पोस्टें हैं जी, जो कि एक फरवरी से फॉर्म फिलअप होने स्टार्ट हो चुके हैं। एक फरवरी से फॉर्म फिलअप स्टार्ट है जी। चौदह फरवरी लास्ट डेट है। चौदह फरवरी को शाम के पाँच बजे तक आपके फॉर्म पहुंच जाने चाहिए और तीन से आठ मार्च के बीच में आपका इंटरव्यू रहने वाला है। तीन से आठ मार्च, चौदह फरवरी तक आपका फॉर्म पहुंचना चाहिए कहाँ, भिवानी कोर्ट में। और इसकी कोई भी फीस नहीं है। एज की लिमिट की बात कर लेते हैं तो अठारह से बयालीस साल एज लिमिट मांगी है। कब तक? एक जनवरी दो हज़ार बाईस तक। एक जनवरी दो हज़ार बाईस तक। जैसे उसके बाद बात कर लेते हैं सिलेक्शन की बात। आपकी इंटरव्यू पहले होगा, उसके बाद कंप्यूटर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी, उसके बाद फाइनल लिस्ट लगेगी। टोटल पोस्टें इसमें जी चार पोस्टें सिर्फ। किसकी पोस्टें हैं? प्रोसेस सर्वर की पोस्टें हैं। जैसे मैं आपके साथ पहले भी शेयर कर चुका हूँ, इसमें आपको चार पोस्टें हैं। जैसे मैंने पहले सोनीपत की भी वीडियो शेयर की है आपके साथ, ठीक है। इसी तरह अलग अलग कोर्ट की जो जो आती हैं सारी की सारी आपके साथ शेयर करते हैं। प्रोसेस सर्वर में सिर्फ दसवीं पास मांगा हुआ है। अगर कैंडिडेट दसवीं पास है तो अप्लाई कर सकता है। ए से बी के बीच में जिनका नाम है उनका तीन मार्च को इंटरव्यू रहने वाला है। सी से जे के बीच में जिनका नाम है चार तारीख को, चार चार मार्च को इंटरव्यू रहने वाला है। एन से आर के बीच में जिनका नाम है पाँच मार्च को। एस वाले नाम के कैंडिडेट जैसे एस एस है सुनील, सुरेश, संदीप, इस तरह जिनका नाम एस से शुरू होता है उनका छः मार्च को। और उसके बाद <clears throat> के से एम वालों का सात मार्च को इंटरव्यू है और टी से जेड वालों का आठ मार्च को इंटरव्यू रहने वाला है। और कहाँ पर एप्लीकेशन सेंड करनी है? ऑफलाइन मोड में है जी। तो ये सेंड टू एप्लीकेशन करके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ये पूरे का पूरा लिंक आपको मिल जाएगा, पूरा address district and session जज जुडिकल कोर्ट कॉम्प्लेक्स भिवानी हरियाणा एक सौ सत्ताईस जीरो इक्कीस। ये सारे का सारा लिंक आपको, एड्रेस आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी तरफ से प्रोवाइड करवा दिया गया है, ठीक है जी। अब चलते हैं आप ऑफिशियली नोटिफिकेशन की तरफ। ये ऑफिशियली नोटिफिकेशन आप ऑफिशियली वेबसाइट से ही खोलते हैं। पहले मैंने बता चुका हूँ भी आपकी हिंदी और या पंजाबी भाषा से आपकी दसवीं में एक सब्जेक्ट होना चाहिए। और एक जनवरी तक अठारह से बयालीस साल के बीच में आपकी एज रहनी चाहिए। चौदह फरवरी इसकी लास्ट डेट है। चौदह फरवरी को शाम को पाँच बजे तक आपका फॉर्म पहुंच जाना चाहिए। कोई भी अपडेट आती है तो आपको इसी ऑफिशियली वेबसाइट पर अपलोड कर दी जाएगी, ठीक है जी। और आवेदक पत्र सारे अपनी शैक्षणिक योग्यता लगाएं, कोई भी अपनी पूरी इंफॉर्मेशन के बिना ना लगाए, ठीक है जी, उनका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तीन मार्च को वीरवार को ए से बी वालों का दोपहर दो बजे से बाद में है इंटरव्यू, यानी कि आपने दो बजे से पहले पहुंचना है। चार मार्च को सी से जे वालों का है दोपहर बाद दो बजे बारह बजे के बाद। शुक्रवार को पाँच मार्च शनिवार को सुबह दस बजे से एन से आर वालों का इंटरव्यू है। छः मार्च को रविवार को सुबह दस बजे से आठ एस वालों का इंटरव्यू है। इसी तरह सात मार्च को सोमवार को दोपहर बारह बजे से के से एम वाले जिनका नाम अक्षरों में से शुरू होता है उनका इंटरव्यू है। उसके बाद आठ मार्च को मंगलवार को दोपहर बारह बजे से टी से जेड के बीच में जिनका नेम आता है उनको यह आवेदन जो कि जिला रोजगार कार्यालय और जिला सैनिक बोर्ड के द्वारा भेजे गए हैं। ये आप पूरी की पूरी डिटेल देख सकते हो। इसमें कोई भी साक्षात्कार के लिए कोई इंटरव्यू, कोई आउट डेट आउट नहीं की जाएगी, कुछ भी आउटिंग नहीं की जाएगी। हाजिरी का समय साक्षात्कार का तारीख को सुबह नौ बजे, यानी कि आपका अगर बारह बजे इंटरव्यू है तो आपको सुबह नौ बजे एंट्री वहाँ पर करनी होगी कोर्ट में। अगर नौ बजे नहीं पहुँचते तो आपको एंट्री नहीं दी जाएगी, आपका इंटरव्यू नहीं लिया जाएगा। उम्मीदवार को के दौरान न्यायिक परिसर भिवानी में कोविड उन्नीस वायरस के प्रसार को रोकने के लिए एहतियात तौर पर भारत सरकार और हरियाणा सरकार द्वारा जारी किए गए निर्देशों का पालन करना होगा। ये आपको इंग्लिश में नोटिफिकेशन मिल जाएगा, कोई हिंदी में नहीं जान पढ़ पाता तो इंग्लिश में भी नोटिफिकेशन आपको ये सारे का सारा प्रोवाइड करवा दिया गया है, ठीक है जी। यानी कि तीन मार्च से लेके आठ मार्च के बीच में आपको इंटरव्यू के लिए जाना होगा। ये डेट्स हैं, कोई भी इसमें कट ऑफ नहीं लगेगी, कोई आपकी लिस्ट नहीं लगेगी, कोई आपका बुलाया नहीं जाएगा, कोई आपको स्पेशली इनवाइट नहीं किया जाएगा। और अगर आपका चाहे दोपहर को है चाहे सुबह है, आपने नौ बजे पहुंचना है जुडिकल कोर्ट कॉम्प्लेक्स में, ओके। और मैं उसका एड्रेस भी आपको इस डिस्क्रिप्शन में दे चुका हूँ, वो चेकआउट आप कर सकते हो। ये डिस्ट्रिक्ट सेशन जज जुडिकल कोर्ट कॉम्प्लेक्स भिवानी। आपने जिनका नेम नेम के हिसाब से आपका इंटरव्यू है, ये डेट पहले अनाउंस कर दी है इन्होंने इंटरव्यू की। और इससे पहले आपने इस एड्रेस पर अपना फॉर्म फिलअप करके, हाँ मेन बात रहेगी फॉर्म फिलअप की, फिर फॉर्म कैसे फिलअप करें, इसी साइट से आपको यहाँ पर फॉर्म मिल जाएगा। ये फॉर्म भी मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा।
यहाँ पर अपना फॉर्म लगा, फोटो लगाकर उम्मीदवार का नवीनतम पासपोर्ट साइज का रंगीन फोटो राजपत्रित अधिकारी द्वारा स्थापित किया जाना चाहिए। ठीक है, ये जरूर देखिए, कोई भी आ, कह लें सरकारी है, टीचर है या कुछ है, सरकारी पद पर है, उसके द्वारा अटेस्टेड किया जाना चाहिए। ठीक है जी, ये मेंशन किया हुआ है। और इसमें आपने अपना नाम, अपना पिता का नाम, जन्म तारीख एक एक फरवरी, एक जनवरी को आपकी कितनी एज है, एज कैलकुलेट करनी मैंने कल की वीडियो में आपको बता दी है, मैं बार बार नहीं बताऊंगा, मैं स्पेशल वीडियो इस पर बता बना चुका हूँ। उसके बाद महिला हो पुरुष हो आपने लिखना है, राष्ट्रीयता भारतीय लिखनी है, अपना पूरे का पूरा प्रॉपर एड्रेस लिखना है, पत्राचार एड्रेस लिखना है, वर्ग कौन सी category S C B C या एस टी किससे वो, वो लिखनी है, आपकी योग्यता दसवीं है, बारहवीं है, डिग्री है, वो लिखनी है। दसवीं है तो किस बोर्ड से है, उत्तीर्ण होने का पूरा साल क्या है, किस श्रेणी में फर्स्ट क्लास में हो सेकंड क्लास में उत्तीर्ण हुए हो, यानी कि मार्क्स के हिसाब से परसेंटेज लिखनी है और डिवीजन लिखनी है। ओके, इसी तरह स्नातक है या अदर कोई और आपकी क्वालिफिकेशन है वो लिखनी है। उसकी अगर कोई आपकी एक्सपीरियंस है, इन आपका अनुभव है वो लिखना है, आपका मोबाइल नंबर लिखना है, अगर मेल आईडी है तो मेल आईडी ज़रूर लिख दीजिए। यहाँ पर अपना नाम, उसके बाद अपने फादर का नाम, पिता का नाम, मैं घोषित करता हूँ भी मेरे द्वारा दी गई सारी जानकारी सही है। यहाँ पर दिनांक आपके किस स्थान से भर रहे हो और यहाँ पर अपने सिग्नेचर। ठीक है जी, कोई कैंडिडेट इंग्लिश में भरना चाहता है तो ये इंग्लिश में फॉर्म दो नंबर पेज पर प्रोवाइड है, ये भी आप डाउनलोड करके इसी तरह सेम प्रोसेस है, आप अप्लाई कर सकते हो। एक्सपीरियंस है तो एक्सपीरियंस भी साथ में लगा दीजिए। सारे के सारे कैटेगरी दसवीं बारहवीं, अगर उसके बाद भी कोई क्वालिफिकेशन है वो भी, अगर आपका कोई एक्सपीरियंस है वो भी, अगर आपके पास <clears throat> कोई स्पेशल डिप्लोमा वगैरह वो भी साथ में लगाना है। आपका कैटेगरी, कास्ट सर्टिफिकेट, ठीक है, एससी से ओबीसी हो उसका भी सर्टिफिकेट, और उसके साथ मैं ये ज़रूर कहूँगा एक फ़ोटो एक्स्ट्रा और एनवलप में डाल दीजिएगा। और उसके बाद सारे के सारे फोटोकॉपीज लगाकर सभी पर अपने सिग्नेचर सेल्फ अटेस्टेड ज़रूर करने हैं। विदाउट सेल्फ अटेस्टेड कोई भी फॉर्म एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। चार पोस्टें जी प्रोसेस सर्वर की, अगर आप अप्लाई ही करना चाहते हो तो जल्द से जल्द अप्लाई कीजिए। चौदह फरवरी इसकी लास्ट डेट है। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपके लिए बहुत अच्छी रही है। अगर इसी तरह की और भी वीडियो चाहते हो, हमारे चैनल पर इंफॉर्मेशन चाहते हो, डेली की डेली अपडेट आपको मिलती रहेगी। और कृपा करके अगर नए हो तो कृपा करके सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन जरूर ऑन कर लीजिए। अगर आप इस चैनल पर पहले से जुड़े हुए हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कीजिए, क्योंकि शेयर करने से हो सकता है किसी को बहुत बड़ी इन्फॉर्मेशन मिल जाए, किसी की लाइफ बन जाए। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर कीजिए, हमारा सहयोग कीजिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.